Palazzo की लेंथ थर्टी एट एंड हाफ है और हमें चाहिए थर्टी सिक्स, तो हमारी साढ़े तीन इंच एक्स्ट्रा है। बिना काटे हम इसकी लेंथ को शॉर्ट करेंगे आज। और जो हमारा आसन है क्रोच एरिया, इसको भी हम बिना काटे और Palazzo को भी काटे बिना हम इसको शॉर्ट करेंगे। हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हो? आई होप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ Palazzo को, readymade Palazzo को बिना काटे छोटा करना है, short krna है, उसका ट्रिक बताऊंगी। के लिए हम सबसे पहले अपनी Palazzo की जो readymade Palazzo है उसकी लेंथ को मेज़र करेंगे। उसकी लेंथ हमारी आई है थर्टी एट एंड हाफ, है ना। तो अब हम इसको हमने थर्टी सिक्स पे तैयार करना है, तो साढ़े तीन एक्स्ट्रा है। उसके लिए अब हम सबसे पहले अपने मोरी को हम ऐसे बिछा लेंगे। बिछाने के बाद अब हम यहाँ पे इसके इधर पिंटेक्स डालेंगे और हमने ये देखना है कि हमने पिंटेक्स कितने चौड़े डालने हैं। अब उस हिसाब से हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो हमने एक इंच के हिसाब से पिंटेक्स डालनी है, क्योंकि हमारे साढ़े तीन है तो हाफ इंच देखते हैं कि कहाँ एडजस्ट करना है। पहले हम तीन इंच को करेंगे। तो जो ये हमारा मोरी का यो ये कट लगा हुआ है बॉटम का, इसके ऊपर जो हमारी ये सीम है, सिलाई है, इसके ऊपर हम ये वाला हाफ इंच छोड़ देंगे। ऐसे हाफ इंच छोड़ देंगे। हाफ इंच छोड़ने के बाद हाफ इंच छोड़ देंगे। मैंने चौक चेंज कर लिया, वो इसमें दिखाई नहीं दे रही थी। अब हमने वाइट ली है, तो इस ऐसे हम हाफ इंच छोड़ देंगे। हाफ इंच छोड़ने के बाद अब हमने जो प्लीट्स ऐसे पिंटक डालना है, चौड़ा डालना है, तो ये देखना है कि हमने कितना करना है। तो अब हमारा ऐसे आएगा। तो अब हम इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से पहले एक इंच लेंगे, ये एक इंच हो गया हमारा। इधर फिर हम यहाँ पे एक इंच लेंगे, इधर फिर एक इंच लेंगे। ये हमारे तीन हो गए हैं। अब हम प्रेस को गर्म करते हैं। सॉरी, इसमें ना किसी भी चौक का निशान नहीं उभर के आ रहा है। अब हम मैंने पेन लिया है, बट इस पेन को हम थोड़ा डॉट लगाएंगे जिससे कि ये इसके ऊपर लग ना जाए। तो इसलिए हम इसको वैसे ही पहले हाफ इंच का गैप छोड़ेंगे, फिर यहाँ पे वन इंच, फिर ये वन इंच और ये वन इंच, ऐसे वन वन इंच के थ्री लगा लेंगे। हमारे टोटल फोर निशान हुए। अब हम क्या करेंगे, अगर चौक होती तो, तो हम इसको ऐसे खींच लेते, बट पर अब हमारा पेन है, निशान नहीं लग रहा, तो हम एक डॉट इधर लगाएंगे और ऐसे एक डॉट इधर लगाएंगे और ऐसे ही हम ऊपर के जो निशान लगाए थे इनके ऊपर भी ऐसे डॉट लगा देंगे।
डॉट लगाने के बाद अब हम प्रेस ऑन कर लेंगे, इसको हॉट कर लेंगे। हॉट करने के बाद जो हमने ये निशान लगाए थे ये, तो इनको ऐसे पहले फोल्ड करेंगे, पहले दोनों को आगे और ये पीछे दोनों को लेग्स को ऐसे फोल्ड करेंगे। पहले हम सिंगल लेग्स ही लेंगे, सिंगल लेग्स के दोनों लेने हैं हमें आगे पीछे का पीस, और इसको प्रेस से ऐसे क्रीज बना देंगे जिससे हमें stitching के टाइम इजी हो। ये हमारी क्रीज बन गई, ये देखिए ये हमारी क्रीज बन गई। और अब हम ऐसे करेंगे, जो अब हमने एक्स्ट्रा जो दूसरा डॉट लगाया है, इस डॉट को और इस डॉट को मिलाएंगे और इसको और ये सेंटर वाले डॉट को, तो इसको ऐसे करेंगे। अब इस क्रीज को बचा लेना, ये हमारी ख़राब ना हो। अब हम ये वाली यहाँ पे करेंगे। ऐसे ही हमने अब तीसरी क्रीज को भी ऐसे ही करना है। और हमारा ये डॉट है, ये है, ये है, हम तीनों को ऐसे कर लेंगे। और ये जो ये डॉट है हमारे तीनों एक से लाइन में आने चाहिए। ये देखिए इसको ऐसे कर लिया, इसके ऊपर क्रीज आ नहीं रही है उठ के किसी तरह से, ये कपड़े की डिज़ाइनिंग ही ऐसी है, तो इसलिए इसको ध्यान से देखिए। अगर बाई चांस और कोई लाइट का आता है तो मैं उसमें फिर दोबारा से आपको सिखा दूंगी। तो ये हमारी तीन क्रीज बन गई हैं, एक दो तीन। अब हम सिलाई मशीन पे चलते हैं। मशीन पे जाने से पहले अब हम पैंट के Palazzo की दूसरी लेग्स को भी ऐसे ही निशान लगा के और क्रीज बना लेंगे। अब जो ये हमारी क्रीज बनी हुई है, इसमें आप लोगों को विजिबल नहीं हो रहा है क्रीज बनी हुई या कोई निशान लगाए हुए, क्योंकि कपड़े का प्रिंट ही ऐसा है। बट मेरे को पता चल रहा है, पर जैसे मैंने आपको बताया है वैसे ही करना। तो फिर अब हम क्या करेंगे, जो ये क्रीज बनाई हुई है तो फिर हम यहाँ से इसको ऐसे मोड़ेंगे और इसको ऐसे गोल पाइप सा बना लेंगे पोंछे को, बॉटम को। पाइप सा बनाने के बाद हम हम यहाँ से स्टिच करना शुरू करेंगे। ये ऐसे कर लिया, अब इसको हम ऐसे स्टिच करेंगे। हम एक पैर से एक पैर का हम दबाव देंगे और ये हमारा एक पैर का दबाव हमारा हाफ इंच का हो जाएगा, जिससे कि हमारी एक इंच हमने प्लीट्स रखी थी तो वो एक इंच में कन्वर्ट हो जाएगी, क्योंकि हाफ इंच इस साइड आ जाएगा और हाफ इंच इस साइड हो जाएगा, तो एक इंच हमारा कवर हो जाएगा। अब हम प्लीट्स देना स्टार्ट करेंगे। जो हमारी ये क्रीज बनी हुई है इसी के ऊपर हम देंगे।
और हमारी क्रीज़ एक सी आनी चाहिए। जो हमारी ये सेंटर की ये क्रीज़ बनी हुई है पेंट की, ये ना हमारी एक बराबर होगी तो हमारी पूरी सिलाई इक्वल हो जाएगी। ऐसे हमारी ये हमने जो ये पिनटक डाला था इसके हम अब एंड पे आ गए हैं जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। फिर हम इसको ऐसे डबल सिलाई से कंप्लीट कर देंगे और ऐसे थ्रेड काट के ये देखिए हमारा एक पिनटेक्स तैयार हो गया है। अब हम ऐसे अब दूसरा वाला क्रीज जो नज़र आ रही है उसको करेंगे। ये हमने अपना सेकंड वाला भी पिनटक डाल लिया है। अब हम थर्ड नंबर वाला पिनटक भी डालेंगे। ये हमने देखिए अपनी थर्ड प्लीट्स भी दे ली है। अब हम इसको प्रेस करेंगे और इसके प्रेस का जो ये मुंह है ये नीचे की साइड होना चाहिए। पहले सिंगल सिंगल करके प्रेस करेंगे ऐसे, और इसका जो ये मुंह है वो नीचे को हो रहा है। फिर ऐसे सिंगल सिंगल प्रेस करनी है। उसके बाद ये फिर ऐसे फिर सारी इकट्ठी एक साइड कर देनी है और ऐसे ही हम इस साइड भी करेंगे और हम दूसरे मोहरी पर भी करेंगे। अगर आप लोगों को मेरी यह एफ़र्ट्स पसंद आती हैं और आपको मेरे ये शेयर की हुई वीडियो अच्छी लगती है तो अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट करिए। Thank you for watching my this video. यहाँ पे प्लीट्स को प्रेस करके अच्छी तरह से बैठा लिया है। अब हम इसकी लेंथ को फिर से दोबारा मेज़र करेंगे कि हमारी कितनी है, तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे करनी। तो ये देखिए कितनी आ रही है हमारी, ये हमारी है थर्टी सिक्स एंड हाफ। अब हमारा हाफ इंच बचा है, उससे कुछ नहीं होगा, ये इतना भी चल जाएगा। इसलिए मेरी वीडियो को आगे से आगे प्लीज़ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।